ये देख लो मैं तो गोड़ा पकड़ के तयार खड़ा हूँ आप पलीज उसमें स्वार हो जाएं और समय भी हो गया है तो ताकि अपने इस तांगे को अपने रथ को आगे बढ़ाए जाएगे हाइफा परिवार के सबी सजस्यों को राजिंदर वर्मा येश बाबु का नमश्कार ये शबाबु जी शायद आप बैठ गए होंगे रथ में तो आप हमारे बलु जी त्यार हैं रथ को चलाने के लिए आप चल पड़िये ताकि आपकी जीवन यातरा का हम सभी आनुद लें तो दोस्तों मैं आप सभी को थोड़ा सा जानकारी दे दूँ ये शबाबु जी के बारे में ये शबाबु जी अपने अर्याना में कुरु छेतर के रहने वाले हैं और फिल्म प्रोडूसर, डारेटर, राइटर तो हैं ही साथ में इनका एक न्यूज पेपर आता है वहाँ से डेली इवनिंग ये शबाबु के नाम से और साथ में ही एक फिल्म मैगजिन है यूनिवर्सल कवरेज जो ओल इंडिया में जाती है सिनेमा पर बेस्ट है उसकी भी ये मालिक हैं और जनलिस्ट तो हैं ही पहले प्रिंटी मीडिया में ही आई थे बाद में सिनेमा में भी साथ में जुट गए तो आज हम सभी उनकी जिवन का अनन्द लेंगे उनके से बातसीत करते हैं तो ये शबाबु जी अगर आप आ गए हों बैट गए हों तांगे में तो पलीज आप शुरू करें शुरी राजिंदर वर्मा जी येश बाबु आपका हादिक स्वागत करते हैं हाइफा के इस तांगे में तो आए आज आपके जिवन यात्रा के साथ हम भी यात्री बन जाते हैं बहुत बहुत स्वागत है आपका येश बाबु जी पहले तो हम सभी ये जाना चाहेंगे कि आपका नाम राजिंदर वर्मा है लेकिन सभी लोग आपको येश बाबु के नाम से जानते हैं तो ये यश्य बाबू का जो नाम है आपका बच्पन का है या अखवार का नाम है इसलिए जानते हैं आप आपसे रिक्वेस्ट है कि इसके थोड़ा सा रोशनी डालिएगा थोड़ा सा इससे पहले मैं आपको और गुरूप के सभी सदस्टों को बता दूँ कि मैंने ये गु में रहते हैं तो उन्होंने मुझे दोस्त के लियाज से एक होकम सा देते हुए मुझे कहा कि अरे तुम उनको ये शबाबू को क्यों नहीं जोड़ने वाला लेकिन मेरे पास उनका नंबर नहीं है आप नंबर बेजदो मनको जोड़ लेता हूं तो अनिल बेदाग ने और मैं ये सोच रहा था कि ये शबाल शर्माजी का नंबर है उसमें जोड़े रखार वो इतने बड़े स्टार थे और मैं कभी मिला नहीं था और मुझे डर के मारे मैं बस बहुत कम ही उसमें पोस्ट डालता था कि कुछ ऐसा वैसा ना जाए कि जो फिलम आर्टिकल लिखत है जो आज दुबारा बताने का मंद चाहा तो ये शबाबु जी आप बताईए आप पहले जियोन के बारे में आपने कैसे क्या अख़वार की शुरुआत किया बच्पन से अपनी फैमली के बारे में थोड़ा सा बताईए थोड़ा सा बैठके या जनाब आप पुछिए मे देख रहा था सब तांगे में बैठे थे सावारी आनन्द ले रहे थे तो अब मुझे आनन्द आएगा मेरी तो चोटी सी जिन्दगी काहनी सुनाओंगा जी आप जो पुछना चाहोगे सुशील जी बलू जी येश्पाल जी और भी कोई पुछना चाहेगा तो मेरा जनम राजपुरा पंजाब में 23 स्टंबर सन 1962 को हुआ था और बच्पन से ही एक शौंग था कि एक्टिंग करनी है फिलम लाइन में जाना है उस जमाने में कहलो कि मौका नहीं मिला या साथ नहीं मिला बड़ों ने साथ नहीं दिया जितना हो पाया कर पाये और आगे इस मुझल पे पहुंचे हैं अब आप अश्टार से पूछते जाईए मैं सब को बताता जाओंगा नमस्कार हाइफा गुरूप के आधनिये मेंबर्स मेंबर्स को सुच्चित किया जाता है और बड़ी कुशी की बात है कि हमारे इमेल आईडी एक्सेप्ट होगी है बन गई है और सभी को बता जाके हाइफा हरियाना1 at the rate of gmail.com मैं दोबरा रेपीट करता हूँ हाइफा हरियाना1 at the rate of gmail.com तो यह हमारी इमेल आईडी रहेगी जो भी इस पर correspondence करे आगे तो ओफिसल आईडी हमारी है हाइफा हरियाना1 at the rate of gmail.com थैंक्यों जिश बाभु जी आपका पैशन देख कर तो हमको प्रेना मिलती है मेरा जो नाम है ओ राज इंदर कमार वर्मा है और ये श्बाभु मेरे पेपर का नाम है मैंने कुरुक्षेटर में इसकी स्थापना की 11 मार्च 1987 को छुरुक्षेटर में जह मैंने ये पेपर स्टराड किया और ये पेपर तो नाम है यह रिस्टार आफ निउस्पेपर नई दिली से मिलता है तो मैंने बहुत से नाम अपलाई किये जिसमें जन कल्यान आलोकी कोकीला बड़े अच्छे नाम थे जब गया तो जब भी जाओं यह मैसेज मिले कि यह पेपर चल रहे हैं आप अपना आगे दस नाम दे दीजिए तो एक बहुत बड़े फिल्म स्टार है मैं उनका नाम नहीं ले रहा हूं तो मैं जब पत्रकारता करता है तो मैं स्टार्डेस्ट मायापुरी के लिए लिए लि सब्सक्राइब तो मैंने बोला है मैंने अभी जाना है रिस्टार और इस पेपर में तो यह रैसे से मुझे नाम नहीं मिल रहे हैं तो मैं नाम लूँगा तो बोलते हैं कि यार आजकल सलीम चाहिए लक्षभी कांत पैरलाल दो भाईयों के नाम से रख दो दो तो करते-करत से उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि आपका नाम किया राजिंदर राजिंदर बाबु रख लो नहीं जी फिर आया येश बड़े भाई साब का नाम है तो बोले येश बाबु रख लो मैंने का यमना नगर में बहुत बड़े सेतेकार भी हुए हैं तो वो उस समय जब हमन से तो अभी इसका नाम अभी नाम करन तो अभी किया है आपके पस कहां चलना जरा मुझे बताइए तो जो एक घंटे के बाद वह येश बाबु नाम मुझे मिल गया और मैं जब कुरुक्षेतर में वो नाम लेके आया तो बहुत से लोगों ने का यार क्या नाम लेके आयो रहे हैं यहार यह नाम है은 है यह तो एक किसी परसनल किसी आदमी का नाम चलता है लगता है तो मैं फिर दुबारह से Vega कि यार नाम नहया दिदो कुछ और दिदो अच्छा से दिदो तो वही कलाकार बोले कि भाई साहरा मुझे राज जी बोलते दे राज जी आप नाम को छो है एक साल के बाद मैं समझता हो कि लोग मुझे राजनर वर्मा के नाम से नहीं यश बादूब के नाम से जने लग ये आप बताईए कि आप सबसे पहले प्रिंट मीडिया में आए या सिनमा में आए कैसे क्या सुरुवात होई पूरी हाइफा फैमली को बहुत-बहुत मुबारक हो हमारे जो कागजी कारवाई उसका पहला स्टेप पुरा हुआ थैंक यू सो मच रामपल जी, जनारदन जी, सुश्विल भाई, राजु भाई, सब का पूरी टीम का बहुत-बहुत धन्यावाद मैंने सबसे पहले तो पंजाबी उनुश्टी पर्टियाला में मैं जॉब करता था 86 में मैंने वहाँ से रिजाइन किया, और एक नए शेहर में, एक नए काम की तलाश में, कुरुक्षित्र आया और मुझे ये कुरुक्षित्र बहुत प्यारा लगा, क्योंकि एक बार मैं कुरुक्षित्र आने चाहता था तो सुर्य गर्ण का मेला लगता था, उस समय बोलते थे, बजल बोलते है, कुम का मेला लगा है तो यह बहुत स्टान करने से यह होता है, तो मैंने का जाना जरूर है, मैं जब यहां आया तो मुझे इस शेहर बहुत अच्छा लगा और मैंने प्रंट किया कि मुझे इस शेर में जो भी करना है इस शेर में काम करना है और वो 11 माज 87 को जो मैंने पेपर स्टार्ट किया वो इतना पाबलर हुआ उस जमाने में लोकल नीउस का समय होता था लोकल नीउस का एक अच्टना होता है कि बड़े पेपरों में वो स्थानी नहीं होता था कि जैसे पंजाब के इसरी बासकर है, बासकर तो खेएबा या 2000 में उस समाने में पंजाब के इसरी अजीट और ट्रब्ून चलते थे इनमें वो स्थान नहीं होता था कि कुरुक्षेतर की खबरों को वो स्थान दे वो मुझे मिला वो सारा श्रे मैं समझता हूँ कि कुरुक्षेतर की सारी खबरे छापने का मुझे मिलता था और शाम को फिला तो मैंने स्टार्ट किये था वीकली से पूरा सब्ता लोग इंतजार करते थे कि ये शुबाबू आएगा आज देखेंगे उसमें क्या क्या चपा है और उसके बाद जैसे पबलर हुआ तो 96 में मैं जब मॉंबभी जाता था मायापुरी स्टार डेस्ट के लिए लिखता था तो कई बार ऐसा होता था कि मैंने मालों आमिर खान जी का इंटर्व्यू किया है मैंने दो बना दिया चार पेज का आर्टिकल उन न्यूज उन मैगजीन में क्या होता था कि एट कॉलॉम का न्यूज लगा और बाक्की उड़ा देते थे तब भी मेरे मन में आया कि यार इन कलाकारों के लिए इतना कुछ लिखने लिखता हूँ उनकी जीवनी इतनी उनका इतना स्ट्रगलर है उनकोंने इतना संगर्श किया हुआ है तो क्यों ना उनको पूरा स्थान मिले तब ही मेरे मन में आया कि मैं फिल्म मैगजीन निकालूओंगा ता मैंने एक नया नाम अपलाई किया तो मुझे वह उनिवर्सल कवरिज के नाम से नाइंती सिeg में स्कंबर में मैंने एक फिल्म पतरिका निकाली उस जबाणे में मैंने जो नकाली 84 फिस जिसकी मैगजीन ओटी थी जब भी मैंने मुंबई जाना मेरा वहां वेलकम होता था सब लोग मेरा इंतिजार करते थे आज ये शुबापुजी आएंगे और हमारा जो है एंट्रीवु चाहे मुझे वो दो गहंटे देते थे चाहे 4 गहंटे देते थे वह मैं ये समझझा था कि मुझे वहां से वह दिया क्योंकि इस शेर में इतनी खबरे थी और बड़े पेपर ऐसे थे जो रोज इतना मैटल चापना उच्छी तनी समझते थे किसी को स्थान नहीं मिलता था हूं मैंने फिर दैनिक पेपर स्टार्ट कर दिया और आज तीनों मेरे पब्लिकेशन बड़े अच्छी तरीके से निकल रहे हैं और मैं ही समझता हूं कि मुझे इस यश बाबू ने ही नाम भी दिया है और फिल्म भी मैं फिल्म लाइन में भी इसी की वज़ी से किया हूं यश बाबू जी आपके आने वाले प्रोजेक्ट्स के बारे में कुछ बताना चाहेंगे आप तो यश बाबू जी कुल मिला के यह हुआ कि आपने सबसे पहले प्रिंटी मीडिया जोईन किया न्यूज पेपर से मैगजिन से आप चले लेकिन बाद में आप सिनेमा में आगे तो सिनेमा में आपकी कैसे शुरुत होई जैसे आपने कई फिल्में बनाई है थे तो उस जमाने में फिल्म बनाने का सपना तो मेरा तब था सफेध हवेली नाम से एक मैंने नावल लिखा था तो 245 पेज का था तो उस जवने में हम सोच थे थे कि या इस पर फिल्म बन जाए जबकि हमें कोई नॉलिज नी थी ना थेटर से, ABCD पता थी ना कुछ किया तो वो जब प्रिंटिंग ब्रेस लगाई तो मैंने वो नावल पब्लिश किया सफेध है वेली के नाम से तो 87 में जब मैंने स्टार्ट किया तो एक मेरे जुनियर होता था एक लड़का प्रेम राज उसको बहुत शौंक था कि मुझे यार फिल्म लाइन में जाना और एक्टिंग करनी है तो वो मुझे धक्के से लेके गया स्टंबर 87 में हम दोनों मुंबई गए और मैंने उसका अडिमिशन कराया मुंबई में एक आर्चंद्रा एकेद्मी ओफ हेक्टिंग इंस्टिूट होता था और आर्चंद्रा उसके डारेक्टर थे परदीब कुमार जी प्रिंसिपल हुआ करते थे पदमा खना डांस एक्टर थी डॉक्टर राई मसूम रेजा जो थे वो डैलाग रैटर जो थे वो भी उसमें बोर्ड आउट एक्टर में थे जब हम वहाँ गए स्टंबर में तो अर्चंद्रा जी का में जब इंट्रव्यू कर रहा था जिनोंने मुठी पर चावल और कुछ फिल्में बनाई थी जो मैं उनका इंट्रव्यू कर रहा था था बाद में में उनसे कहा गए आप जिन बच्चों का अडमिशन दुबारा लेट हो जाता था उनके लिए तो उन्होंने बोला यार आप बताओ किसका गराना है तो मैंने प्रेम राज्जी हैं तो उनका अडमिशन हो गया उस जमाने में और गए थे थे वह एक्टर बनने के लिए लेकिन एक्टर ने बन पाए वह टेक्निकल उ चले गए डारेक्शन में चले गए मेरा उनके पास बार बार यही फोन होता था कि प्रेम सफेद मेरी को बनाना है यार सफेद मेरी के बारे मेरा मेरा मेरे चला रहा है मैंने उसको बोला प्रेम वो वल्दा चार करोड़ की फिल्म बनेगी इतना बड़ा सेट लगेगा हवेली का सेट बनेगा मैंने का यार देख 10-20 लाक की बात हो तो मैं लगा सकता हूं इससे ज्यादे मेरे बसकी बात नहीं है तो वो इच्छत दब गई नबे में जब शादी गिद माला में अनूंसर होते थे उनकी बेटी भी थी अंजुम मेरा उनके पास जाना बहुत जाना जाना होता था वो मुझे हमेशा प्रेना देते थे के यश बाबुजी आपकी फिल्म बनेगी आप चिंता मत करो तो करते करते ही 98 में एक मेरा फिर पेवा से एक दोस्त था फोटोग्राफर वो भी मुझे बोलता है सर के मेरा सपना है कि मैं मुंबई में कैमरा कैसे अंडल करते हैं डियूपी कैसा होता है मैं वो देखना चाहता हूं सरा मुझे लेके चले तो मैंने उसको वादा कर दिया कि बैटा चलूँगा तिरे साथ तो मैं उसको लेके 98 में दुबारा गया तब मेरे एक दोस्त होमिवारिया जो डिरेक्टर है और निकिता शावन की मिस्स का नाम था तो उस समय 98 में मेरा दोस्ती वो सीरियल कर रहा था शपत जो जी टीवी बैतना था तो उसने बोला कि मुझे इसमें काम दिला दो मैंने बोला तू कर ले भाई मु जैसे मेरा सपना पूरा नहीं हो पाया तो कम से मुझे जिनका मैं सपना पूरा करना यह करूं awake कि इसी बीच जब जब भी मेरी बात होती थी प४्रेम से सफेद अवैली को ले के बात होती थी वो सफेद आज तक नहीं बन पाई क्योंकि उसका 7 बनेगा यह वह शोगा थु असानी दिया इसी बीच 90 में जब मेरी शादी होई 94 में मेरे गर लक्षमी ने वास किया निश्टा के रूम में बड़ी बड़ी बेटी होई और अक्तूबर 95 में मेरी दूसरी बेटी चुनर के रूम में आई तब मुझे बच्चों से इतना लगाव तो था ही था लक्षमी के अर्वान होई मेरे उपर कि मुझे कभी भी पैसों की दिक्कत नहीं आई और जब मेरे बच्चे बड़े हुए जब इनकी एजुकिशन की बात आई इसी बीच में मैं प्रेम से टच में रहा हर साल मेरी उससे बात होती थी मेरे बच्चे बड़े होते गए उसके भी इसके मेरे बीटी है और मेरी दो बेटी है तो मेरी दोस्ती उससे दिल से थी कि यार प्रेम कुछ तो कर ले यार कभ तक कैसे चलेगा मैं पूछा क्या बनाया वन आरके उसके पास था मैंने बोला बच्चे बड़े हो गए शादिया भी करनी है कुछ देख ले बोलता कि मु कुरुक्षेतर आया इसी बीच मेरे पास एक पेमंट आई हुई थी हमने प्लॉट बेचा तो वो मोटी रखम दी किसी को दी ने देने वाली बात नहीं थी मेरी मैडम ने मुझे कसम दी थी कि प्रपर्टी में पैसा इन्वेस्ट नहीं करोगे आप किसी को दे दो उधार द बॉला कोई पर्डूसर आएगा मुझे घुसा आया मैं अंदर गया और मैंने दस लाकरव उठाए मैंने बोला यह पकर प्रडूसर आ गया तेरी को इतनी बड़ी प्रफाइल नहीं है कि प्रडूसर तरे पास आएगा यह प्रडूसर आगया क्योंकि मैंने एक स्टोरी लि पीच में नरेंदर मोदी जी ने पानीपत में अनौस कर दिया बेटी बेटी बड़ाओ तो मुझे लगा यह समय बड़ा ठीक है जो फिल्म बनाई जाए तो वह बोलता है कि पचास लाग में फिल्म नहीं बनेगी तो मेरा बजट दस लाग से पचास लाग हो गया था पचा कि इसको कम पैसा में बनाओ ना चाते हुए भी यह सुचों भी ना चाते हुए भी हमने वह फिल्म का निर्मान अनौस कर दिया और जब मैंने प्रेमराज को पेमन दी तो उसने एक बात बोली कि भाई तेरी मेरी दोस्ती तनी पुरानी है मैं नहीं चाहता कि फिल्म इंडि हुआ मैंने का डन लेकिन तु फिल्म मना इसी बीच जो मेरे बच्चे की कोचिंग के लिए चंडी कर जाते थे तो मैं उनके साथ आता था तो मैं एक बद बच्ची को बोने बोला कि अभी इसकी ममी ने इसको बोला कि आप बच्चे को बिगार रहे हैं इसको शौपिंग कर बच्चों का सपना है जब हम कर सकते हैं तो बच्चों को अपने इच्छाओं को पूरा करने दो इनके ड्रीम कभी रहने नहीं के सपने पूरे होने चाहिए तो जब मैं वापस आ रहा था गाड़ी ड्राइब कर रहा था तो मेरी छोटी बेटी ने चुनर ने बोला पपा आप कभी कोई ट्री में रह गया आप कभी कोई ऐसा सपना होगा जो पूरा ना हुआ हो तो गाड़ी चलाते समय मैंने सारा पीछे फ्लैश बैक में गया और मेरे मूंसे निकल गया कि मैं एक्टिंग करना चाहता था एक्टर बनना चाहता था वह बस तेरे दादू ने मेरे मुझे तो जाने ने दिया तो फिर वो मेरी बेटी ने मुझे इतना होस्ला दिया के पापा आप पूरा नहीं कर पाए तो आप उन लोगों के लिए एक आइडियल परसंड मनो जिनको मौका नहीं मिलता आप उनके लिए फिल्म बनाओ वो मेरी बेटी का जोश बताया हुआ होसला और उदर से प्रेम राज का मोखेब आना और मैंने वह फिल्म बनानी शुरू कर दी अनौस कर दी कि मैं प्रड्यूस करूँगा स्टोरी मेरी थी स्टोरी और प्रड्यूसर मैं था जी स्टार्ट हो गई और उसी भीच हमारे से उससे पहले मैं किशन मानभ जी है वो भी सचकी हूंगार के नाम से हमने फिल्म का अनॉंस भी कर दिया था और उसका मुरत भी हमने सचकी हूंगार के नाम से किया था और जब सचकी हूंगार के नाम से मुरत हो गया तो इसी बीच बच्चों के साथ हम मैं अपने बच्चों को दोस्त मना के चलता हूँ और जितनी भी युवा पेड़ी है मैं उनके बीच में रहता हूँ उनसे हर बात को समय समय में देखता हूँ कि क्या परवर्तन हो रहा है फिल्म लाइन में क्या बदला हूँ बच्चे क्या देखना चाहते है और जो परडूसर है डायक्टर है क्या दे रहा है तो मेरे बच्चे बोलते थे कि पापा ये जो सच की हुंकार नाम है ना ये मितुन चकरवर्ती की सनसी की फिल्म का दशक के नाम लगता है को नाम अच्छा रखो कि तब मैंने वेस्टन फिल्म में मैं मोशन पिक्चर गापा हूँ अब फिल्म नाम भी आपको नहीं मिलने होना सोग करूंश था क्योंकि नाम मिलने बड़े मुश्किल थे मुझे पता था कि अगर अगर आखबार का नाम नहीं मिलता तो फिल्म का नाम भी आपको नहीं मिलने हाना सोख कर बता किसी बीच मैंने फिर पंक लिया तो बोलते कि पंक नहीं मिलेगा भाई आगे बीचे लगा लो एक डॉटर टे 2016 में मुंबई में बारा दिन का शूट मैंने किया था और इसी से मेरी शुरुवात हो गए थी बाकी आप पुछो आप पुछो तो ये श्वाबुजी सबसे पहली फिल्म आपकी पंजाबी थी जो टाबर पंजाबदा है या पंक थी कौन सी फिल्म पहले बनाई कैसे बनी क्योंकि इससे पहले मेरा नुबब था कि आठ साल पहले जब मैं मुंबई जाता था सभी इस फ्रगलर जितने भी प्रेम राज है उसका चोटा भाई था अजे आ रहे है नरीश का थूरिया जी थे आज जो प्राइटर रहे हैं बड़े प्रेम जी को मैं नफरेम पर बड़ा क्षक करता था प्रेम से मरी बड़ी दोस्ती थी प्रेम को मैंने एक ही बात कहीँ थी कि प्रेम मेरे से पैसे ले ले और फिल्म का अंदर बान कर जब वह फिल्म बनने शुरू हुई तो फिल्म आठ साल तक बनी रह गई जिसका कोई बैगर ओन म्यूजिक नहीं था डबिंग नहीं थी कुछ भी नहीं हुआ था सब को यह लगा एर फिल्म कौन रिलीज करेगा क्योंकि फिल्म बनाना तो बहुत असान है फिल्म को रिलीज करना बड़ा मुश्किल है तो इसी भी जब मुझे पंक का अनुभव हो गया फिल्म को मैंने आलोव इंडिया में 680 स्क्रीन पर लगाया था जब मेरी पिक्चर रिलीज हुई तो मैं पहली बाप तो है कि मैं देखा जाए तो मैं तूटी चुका था कि विए जितनी बड़ी फिल्म बनाई है उतना रिट कि उसी बीच में फिर आपको जनून होता है पैशन होता है और पिछली फिल्म पढ़िए उसको बना देते हैं तो मैं परीम राज से पूचा कि परेम उस फिल्म क्या रहा कि कर लो तो फिर मैंने उसको स्कार्ट किया वह फिल्म कम पैसों में त्यार हो गई जब बंद पठी इसको वो रिलीस की थी हमने एक साल के बाद वो भी 42 थेटर में लगी थी मैंने उसको पंजाब और हर्याना के दो शहरों में एक चत्र पूर्श के तर्भी टोटल 42 थेटर में लगी थी जबकि पंक 680 थेटर में लगी थी तो इससे आप कहा सकते हो कि पंक जो है मेरी पहली फिल्म है और टबर बिजावदा मेरी दूसरी फिल्म है अनामिका जी मेरी 40 प्लस के बाद जो फिचर फिल्म हारी है वो हर्यानवी फिल्म है करम शेत्रे जिसके गीत भी आपने लिखे है दो गाने आपके है एक मेरे उत्तर ने लिखा है और उसके बाद मेरी हिंदी फिचर फिल्म जो आ रही है वो लाइफ में लोचा है ये दोनों फिल्में कम्पलीट हो चुकी है सिर्फ लॉक्डॉन की वज़े से सिर्फ पोस्ट प्रोडेक्शन का काम रहता है एडिटिंग भी हो चुकी है हमारा प्लैन तो था कि भी हम जुलाई और अगस्त में इसको रिलीस करेंगे लेकिन करोना के नाम इस नामुराद बिमारी से आप सब जानते ही बली बनती जानते है ये दो फिल्मों के बाद जो मैं आगे बनाने जा रहा हूँ जो मेरे प्रजेक्ट है ओल रहा है वो जो मैंने स्टार्ट करने थी वो पंदरा एप्रल को मैंने शूट करने थी 48 कोस के नाम से 48 कोस जो है अब 30 जुलाई के आसपास शूट होगा जिसमें प्रिक्षिसानी हैं सारे भी बड़े-बड़े एकलाकार हैं और उसके बाद मैं स्टार्ट करूंगा रेड़ स्लीपर के नाम से दो मैंनी फीचर फिल्में और अभी शूट होने बाकी हैं उसके बाद देखते हैं हम मैं वैब सरीज पे चला गया हूँ और कराई मेरे इस टाइप का प्रोगरम में ज्यादा इंवेस्ट कर रहा हूं मेर या फीचर फिल्म में बस यह जो लिखी गई है लिखी गई है और अभी मेरा मन इतना नहीं है कि मैं फीचर फिल्म बनाओं और फिर उसको खुद रिलीज करूं यह बड़ा मुश्किल सवाल है बकी हिमत नहीं आ रही अर्याना में ये श्बाबू कलागा ने कलागारों के लिए काम करता रहेगा और उमीद है कि आप जैसे और साथी भी मेरी इस फिल्मों में जुड़ेंगे ये श्बाबू जी आपने जो दो तिन ये फिल्में बनाई हैं और आपने बताया कि इनको रिलीज भी आपने खुद ही किया तो आप इस बात पे कुछ परकाश डालेंगे कि फिल्म को खुद ही रिलीज करते विए क्या समश्या आती हैं क्या दिकत है यहां रियाना में और जो सिनेमा होल मालिक है इनसे क्या कुछ समश्या रहती है तीनों फिल्में जो मैंने थेटर में लीज की हैं वो मैंने खुद ही अपने आप ही पैसा लगाया है सारा परमोशन मैंने खुद लगाया है पांक फिल्म के समय ही इतना परमोशन में पैसा लग गया था कि मैंने सा कहल दो एक जनून था कि जब आब फिलम बना लेते हो कि सी बीच में मोका आया था है कि मैं बाराद इनका शूट करने के बाद मुंबाईने भिलम में छोड़ दी थे में फिलम इसको पूरा नहीं करता तो मैं बस की बाथ नहीं है है ज़न में वापिस आया तो मैंने मैडम को बोला कि बस अब आम फिल्म नहीं में आते हैं छोड़ दी अभी मैडम ने दो तिन दिन तो चुप रही उसके बाद उसने एक ही बात बोल ली कि पचास किलोमेटर आगे चल चुके हो और पचास किलोमेटर का सफर है अब देखना आगे जाना है ये पीछे जाना है तो ये जवाब मिल गयते था तो सारे शेयर को पता है कि ये शबाबू जो बोलता है वो करता है और मैंने वो पड़ा था कहीं गुलजार साब ने साउन नहीं होता साहिब जब मिलती है तो पूरी मिलती है जब जाती है तो पूरी जाती है इस वह बात मेरे मन में थी कि अगर कुछ करना है तो फिल्म बनानी है क्योंकि अनॉंस कर चुका हूं 12 Legacy हो चुका है अब चाहए मैं भी कूँ ये कुछ भी के ये फिल्म तो बनेगी और थेटर में लगेगी जब मैंने बड़े बड़े बैंदर के पास में गया मैं एक तक अपूर जी के पास भी गया था वहां मेरी शैद बात भी बन गई थी लेकिन वहां पर एक बात नहीं बनी वो थी कि फिल्म तो वो ले रहे हैं फिल्म को रिलीज करेंगे नहीं करेंगे अपने बैंदर पर करेंगे किसी पर करेंगे वो कुछ नहीं हो पा रहता इसी बीच में मैंने फिर कि सुचा कि फिल्म जो मेरे दिल से जुड़ी हुई है वो मैंने खुद रलीस की पूछा परमोशन कैसे होता है टीवी चैनल पे पी आर कंपनी से संपर किया हाला के मैं मीडिया से था मुझे जितना डिस्कॉन मिलना था मिला साड़े चार लाख रुपे तो आप ये लगा के चलिए कि आपका लोडिंग चार्ज होता है यू एफो के सरा सरक्राइबल पदमाले जितने भी ये लोडिंग है आपको एक बार फिल्म लोड करनी पड़ती है तो साड़े चार लाख रुपे उसके लगते है तो मैंने किया और आज वापिस नहीं है अब मान सकते हो कि पंक फिल्म के पैसे अभी तक वापिस आने है थेटरों से पूरी पेमन नहीं आई तबर बंजाबदा पिक्चर मैंने सेल कर दी और 40 प्लस जब मैं बेचने की बात करता हूँ बिखने की बात आती है तो उसकी कीमत नहीं मिलती और थेटर में जब मैंने लगाया था मैंने जी एस्टी भी भर दिया सरकार को टेक्स भी दे दिया बड़े-बड़े कार्निवाल ये गलिड्स इन से पेमन आनी बाकी है आ जाती है, कल आती है फिल्म भी खुद लगानी पड़ती है पैसा भी खुद लगाना पड़ता है परमोशन भी खुद करना पड़ता है उसके बाद जाके पैसे के लिए भी भी भीख मांगनी पड़ती है हाँ ये शबाबुजी यही हम जाना चाह रहे थे कि जब पहली बार अपने सिनेमा होल में फिल्म लगाई इनके अधकंडों का लेकिन जब प्रोडूसर कोई पहली बार फिल्म लगाता है और अपने ही जेव से फिल्म चलाने के लिए पैसा देता है तो यह सब क्या कुछ करते हैं इसके बारे में कुछ बताएं कि कि फिल्म आप है फिल्म लगा रहे हो तो डिस्ट्रीपूर कोई नहीं होता है आप यह वसलेकिंडी केवल डिस्ट्रीपूर थेosition सबसंदों कि ऐख भी सब्सक्राइए आप से एक फिलम की लिए चार्ज करेगा कि मैं आपकी फीलम को पचास थेटर दिला दूँगा पांसो थेटर दिला दूँगा थेंगा चुछ यह सरो है कि दोसुट इस्ट्र मिलेगे या पांसो अध्र मिलेंगे आप से उतना चार्ज डिस्ट्रिपूटर जो नाम बना हो अभए वह ऐसे चार्ज करेगा rasa रह लोह सारज वह करेगाव ocasích अब जलमástā예요 अब वो फिलम थेटर में नी चली चली इतना बड़ा होड लेगी नेशनल वोड लेगी तो अगर उनको आज फिलम लीज करनी पड़े तो ये पैसे मांगते हैं थेटर वाला को कोई मतलब नहीं है थेटर वाले को केवल डिस्ट्रिबूटर या परसेंटेज चाहिए आप फिलम की जो लोडिंग चार्ज है मालों मैं कुरुक्षेतर की बात कर रहा हूँ कुरुक्षेतर में क्यूब यहां पे है लोडिंग बाला एक आपके रोतक में आर एन सिनेमा गर में मैंने पिक्चर लगाई थी यभी 40 पलस लगी थी तो 25,000 रुपए उन्होंने में चार्ज किया था 28 शो के जितने भी थेटर आप ले आप मालों 100 थेटर ले रहे हो अर्याना में 100 थेटर के आपको साड़े 12,000 रुपए शो के चार्जिस देने देने है फिल्म आपकी चले ना चले शो चले ना चले आपको साड़े 12,000 रुपए थेटर वालों को देना है पलस जो डिस्टिबूटर है आपको 100 थेटर की बात करेगा कम से कम 10,000 रुपए 5,000 रुपए 20,000 रुपए वो आपको बलेगा सर के जरंदर का ये थेटर दे रहा हूं य इतना रश हो जाएगा इतना जहन्तरी ये इतना वह है आपको इतना बरगला देंगे कि आपको फिल्म लीज करने हैं आप फस चुके हो आप जिस डिस्टिबूटर के साथ या जिस जनेंट के साथ साइन कर लोगे उसका भी आगे ठेटर से ड्रेट नहीं है उसके पास भी पुराने दलाल बैठे हुए हो क्या करेंगे बात कर लेंगे कि बाई साथ आपकी फिल्म मैं 50 से दिलवा रहा हूं आप मुझे इतना पैसे देदो एक नंबर में इतना देदो नंबर में उतना देदो पिक्चर दो लगी जब वो शुकरवार को पोस्टर भी लग देगा आ आपके हैं पोस्टर लगाने वाला आपसे 10 रुपय पोस्टर शेर में चिपकाने के पैसे लेगा वो भी आपको देना है उसके बाद आपकी फिल्म का शो पहला शो ही उड़ गया आपके थेटर में 10 लोग नहीं आए तो शो नहीं चलेगा अपने साड़े बारा लाकर पर आपको वापस एक पैसा नहीं मिलेगा क्योंकि वह बोलेंगे कि हमने तो आपके लिए थेटर रखा दाना जी हमें तो लोस हो गया और दूसरा जो फिल्म आपकी लगेगी आप अपने जो रजमाई से अपने लिंक से मैं रोतक की बात करता हूं मैं रोतक का हूं रोतक की फ मुझे पहले परचेस करनी है और वो बोलेंगे जी 50 लोग आएंगे तो शो चलेगा नहीं चलेगा 50 के शो जो है वो 200 रुपे का टिकट है आपको 200 रुपे के हिसाब से 50 लोगों का टिकट लिया 10,000 रुपे वो आपको फिल्म लगानी पड़ेगी 10,000 रुपे का अगर प्र 80 लोगों को कोई न कोई दिक्कत रहेगी यार आज मेरे घर मेरे माता जी बिमार होगे यार आज बच्चा बिमारा है आज मुझे स्कूल जाना है मुझे वो भी टाइम पे नहीं आएगा 80 टिकट आपकी बेकार है आप वापिस करोगे वो आपसे नहीं लेगा हाउस फुन नहीं कर सकते हो दूसरे शो में आपकी फिल्म उठागे बार फिंकेंगे रही बात कि आप यह चाते हो कि कि पिक्चर लगे और पैसा ना लगे धेटर وाले कुछ करें ये धेटर वाले कुछ नहीं कर सकते जो कुछ करना है आपको करना है प्रड्यूसर बनने से पहले एक बात हमेशा याद रखो कि आप एक कुवे में छलंग मारने जा रहे हो अगर आपके पास बंदोबस्त नहीं है आपके पास अपने बच्चों के भविश्य के के लिए पैसा रखने के बाद एक्स्ट्रा पैसा आप इस्तमाल कर रहे हो फिल्म प्रड्यूसर में प्रड्यूसर में तब तो ठीक है वरना यह यह दो मैं इसको क्या बोल सकता है आत्ता मत्या करने वाली बात है बेचैन साब इसी जनून में तो पिक्चर बन गई वजी यह जो इज़्जत का मामला है ना कि आप अनौस कर देते हो और फिल्म जब मैं पहली बार बनाने गया था ना मुंबई में तो बहुत से कलाकार बड़े-बड़े कलाकार कहते थे कि पतनी यार यह फिल्म करोना के समय भी बहुत बड़े-बड़े-दिकित कलाकार आज भी बोलते हैं यह बाबुजी आप फिल्म बनाएंगे हम बिना पैसे भी काम करने को त्यार हैं जब फिल्म बिक जाए फिल्म रिलीज हो जाए आप हमें पैसे देना क्योंकि उनको भी पता है कि यह आदमी फि ईग्जञा यह इच्जत कमाई एसा और कुछ नहीं है यषबाभू ब्रेंड Dz 6 खड़ा नहीं हो गया जब पैसा कमा या अज तोछ लो मैं यह नी कहता कि मैं बहुत पैसा कमा रहा हूं लेकिन आज मेर गवार नहीं पहली भी में जो मेरा गया गया और जो अज मैं कमा रहा हूं मैं यह समझता हूं कि मेरी पहली फिल्म ने भले पैसा ने कमाया लेकिन मेरी पहली फिल्म पंक ने डीडी नेशनल पर 12 स्टंबर 2019 को 128 देशों में उसका एक ही ताइम में परसारण हुआ मेरे लिए एक गर्व की बात है मेरे लिए बहुत बड़ी इच्चत है जो मुझे इस फिल्म ने दी है दूसरा जब मेरी फिल्म का प्रमोशन हो रहा था तो उस समय मुझे याद है कि दो टीवी स्टार भी थे जो मेरी फिल्म में नहीं थे लेकिन वो मेरी फिल्म के प्रमोश किया था उस्पेशलिस बात को कहके आए थे कि ये श्वाबू जी आपके फिलम बहुत बढ़िया चलेगी आपके फिलम का कंसप्ट बहुत बढ़िया है आपको यहां इज़त मान पूरा मिलेगा आप आईए तो यह अनेल शर्मा जी अगर मुझे वहां पर शीरवा देते हैं और मैं यह समझता हूं कि मैं इज़त कमा रहा हूं और बगवान ने चाहा तो मैं पैसा भी कमाऊंगा आप सब भाईयों का शीरवत रहेगा तो गोड़ साब नमस्कार वैसा मज़ा आगया आप यहां आईफा से आप भी जुड़े हैं बहुत अच्छा लगा वैसा दिल की कह रही हों से वेलकम है आपका जिंदाबाद गौड़ साब तो ये शबाभू जी आपने पहले पंजाबी और हिंदी फिल्में ही बनाई बाद में आपने अनाउस भी किया था कि आप एक हर्यानवी फिल्म भी बना रहे हैं तो हर्यानवी की तरफ आपका क्या आपका सोचन है कोई फिल्म जो बनाने वाले थे वो बन गई या नहीं बन गई हर्यानी फिल्म के बारे में कुछ बताईए जी यह बबू आपने एकदम दुरुस्त फर्माया भाई बस मज़े तो यही समझ में आया कि यह जो फिल्में होती है यह प्रोडूसर की ओलाद होती है और जवान होकर कौन से ओलाद होनार निकलती है कौन से निकम ही निकलती है यह सेम वही मामला है फिल्मों का और ओलाद का यशबाबू के साथ है मैंने भी एक फिल्म किये है अब लोकडाउन से पहले की बात है तो वो मेरा बहुत अच्छानव हो रहा यशबाबू के साथ है और ये बहुत अच्छे इंसान है विवाइडिक ग्रूप से भी और जो प्रोफेशनल लाइन है फिल्म लाइन उसके हिसाब से बहुत ही अच्छे इंसान है और इनका जो काम करने का तरीका है वो भी सबसे अलग है तो मैं बड़ा खुश नशीब हूँ कि मैं यश्बाभुजी की फिल्म में काम करने का सोब आगे प्राप्त हुआ मुझे तो यश्बाभुजी आज आप आए हैं इस स्टेज पर हम सब के सामने अपने जीवन की कहानी को लेकर तो आपके साथ बने हुए हैं कॉंग्रेशुलेशन्स थैंक यू इस से पहले कि मैंने तीन फिल्म मैंने बनाई हर्यानवी फिल्म का मेरा बिलकुल कोई मन नहीं था और ऐसे ही जो आपने गुरूब बना रहा है हर्यानवी सिनमा वाला जो इससे पहले रेड़ कार्पेट शेपाल जीने एक हर्यानवी फिन सिटी के नाम से शेद गुरूब बनाया था उस में किसी सज़ल ने एक बड़े कलाकार के बारे में लिखा था कि बिना कुछ किये मलाई खाने आ जाते हैं तो आपने हमारे हर्यानी संस्किति के लिए क्या किया है हर्यानी फिल्म के लिए आपने क्या किया है जो आप यहां पर आ गए है तो में खलमें वो गुरुप खतम हो गया या कुछ बात होई तो वो बात मेरे दिल को लगी बस मेरे मन में आया कि अगर इतने बड़े कलाकार के लिए एक कहा जा रहा है कि आपने हर्याना के लिए क्या किया हर्याना के लिए क्या किया तो यह श्वाबू तुने भी क्या किया है यह श्वाबू ने भी हर्याना के लिए कुछ नहीं किया था जबके मैं हर्याना करने वा और एक तो बेटी कुरुक्षेत्र की थी पारल कोशीर उसको भी मैंने मुंबई में चांस दिया था में लीड रूम में तो सुषील जी हर्यानवी उसी दिन मेरे मन में बैड़ की थी करम शेत्र मैंने हिंदी फिल्म लिखी थी और उसके स्क्रीम डियालोग भी हिंदी में आय लेख जाएं तब मैंने चाहएं आपको फोन किया था कि सुषील जी मेरे पास स्टोरी है मुझे हर्यानवी अनुवात करने वाला चाहिए तो आपने मेरे हल कर रहे थे जो मेरा कीड़ा शांत नहीं हुआ और आपका कीड़ा भी जो उस दिन रो रहा था शांत नहीं हो रहा था तब मैंने आपको अनूंस किया था कि आप एक फिल्म बनाईए डारेक्शन आप करेंगे प्रड्यूस मैं करूंगा स्टोरी जिसकी मर्जी हो पर हो हर्यान हरयानवी हो उसके लिए मैंने आपको हकी थी इसलिए मैं अब हर्याना की तरह भिशलिया हो कि जितने भी हमारे साती इस गुरुम में जुड़े हो एं और जितने भी अब तक मैं मतलब जैसे कहा सकता हूं कि सबसे पहले दो पकड़ी फिल्म है बाडिया जी की फिल्म आई ऑप ने वरल ले गई पर शंदीब श्रमा जी की फिलम आई ने बहुत के बाद आई थी इसकोशिक जी की चोरियां जोरों से कम नहीं होती है वो भी चली इसली नहीं से बात करूं तो दो तो बरी ने सब्सक्र लेए हैं बायों को मेरी शुब कामना है मिलेंगे तो उनको उस दिन देंगे देंगे लेकिन फिर भी न हर्याना के लिए जो करना चाहता है वो ये लेके आए कि अभी पांच साल पल्ले से निकालने वाला समय है आप करो क्योंकि पतरगार होने के नाते जितने मैंने इंटर्विव की हैं बड़े-बड़े कलाकरों के सबका समय एक ही देखा है तनुवेर्स मनु का जो डारेक्टर थे मेरी उनसे बाद हुई मैंने इंटर्विव किया तो बोलते हैं ये मेरी पांच सबी फिल्म है चार फिल्मों को कोई जानता भी नहीं है मेरी काम यह भी पांच सबी फिल्म थी उसके लावे मेरी एक दोस्त नहीं तो मैंने बताओ कोंसी के जी मेरी थी गोला बारूद जो आई और उड़की चली गई तो हमने तीन तीन चार साथी दे दोस्ते उन्होंने मिलके फिल्म बनाई थी दिवाना जो सुपरेटी वही और उन्होंने कभी नहीं सोचा कि क्या हुआ फिल्म कितना पैसा कमाए तो वक्त का सुशील जी किसी को कुछ पता नहीं है आप जिस शेत्र में जा रहे हैं नेक नेती से जोश बुलंद आपका रहना चाहिए आप खुआप कोई दिखो खुआप यह नहीं है कि आपने हिंदी फिल्म का मनाया आप हर्यानवी का मनाओ लोगा रहनवी फिल्म क्या श्रीम गीन可以 क्या पांद अटो फिल्म के लिए आपको फिर से pry मैंने आपको चुना था क्या फ्लम बनाओ आपको भी ओफर है कम से कम एक दो को और भी आफर है जो अपने बजट में रहके फिलम बनाए और पैसा भले ना आए लेकिन आवार्ड लेके आए नाम आपकी चाप छोड़ जाए कि आपने हर्याना के लिए हर्यानवी के लिए कुछ किया है किया है जेडी बलुजी धन्यवाद वो करम शेतर में जो आपने काम किया है वो आप पे ही रोल फिट पैड़ता था जब आप कहानी लिखते हो तो आपको पता है कि ये किरदार कोन निबा सकता है पहली फिलम में भी मैंने पुड़ा ध्यान दिया था और मैंने एक जिगे गल्ती की थी कि मैंने इमोशनल एक ऐसा करेक्टर ले लिया था जो मुझे वाके में नहीं लेना चाहिए था क्योंकि फिलम के बाद बनने के बाद लोग बोलते है यार इसको किसको ले लिया इसको लेना चाहिए था तो जब मैंने फिल्म लिखी तो किरदार देखने के बाद शायद आपको याद होगा कि मैंने आपसे पूरा ओडिशन भी लिया था और आपसे फोटोग्राफ्स भी मंगाए थे जब तक मेरे मन में मेरे दिल पे उतरे नहीं बलु जी आपको लिया भी नहीं पर आप याद कर लो आपको जल्दी थी वरना डारी फिल्म में भी आब आने वाले थे और अब भी जो नेक्स्ट मुवी बन रही है उसमें भी आपका है बड़ा रोल दो नहीं कह सकता लेकिन वो जो बहुत से साथी इस गुरूब में है जो बुजूर के हैं क्योंकि वो फिल्म एक बुजूर्गों पर बन रही है 40 एर कोस जो रेमन गुरूब के मालिक के उपर फिल्म है बागवान टू टाइप फिल्म कह सकता हूं मैं समझता हूं कि उसमें जो मेरी उमर के हैं 40 पलस से ज्यादा है 40 से 60 प्लस में हैं आलमोस्ट कम से कम दस साथी जरूर्स फिल्म में होगे और हम सभी होंगे धन्यवाद बेचैन साहब आपने भी एक फिल्म बनाई है ना आप भी सुना दो कुछ और बेचैन के पाले में है भभवान करे तुझे कभी चैन ना मिले ये श्वाभू जी आपने सही का वो किसी शायर का लिखावा अशेर है ना हम सफर ना किसी हम नशीशे निकलेगा ना हम सफर ना किसी हम नशीशे निकलेगा हमारे पाउं का काटा है ये हमी से निकलेगा आपने मेरे पारे में जो कुछ भी कहा मैं आपका तहे दिल से शुक्र गोजार हूँ कि आपने मैंने आज तक कुछ ऐसा नहीं किया इस लाइन में फिल्म लाइन में फिर भी आप मेरे अपर जुआ खेलने के लिए त्यार है तो मैं आपना सुभागय समझूँगा कि आप कुछ अच्छा करें आप जो भी प्रजेक्ट लेंके चलें उसमें कामयाभी मिले ताकि एक नया रास्ता मिले हर्याना को लेके हर्यानवी सिन्सीनेमा के विकास और यो आपने गूरूप को लेके चल रहे हैं तो हमारी सब की योजनाए हमारे सब के सपने पूरे हों और हर्यानी सिनेमा अपनी बुलंदियों को चुए उसमें आप सब का हम सब का योगदान शामिल रहेगा तो आप बनाएं जो आपके अच्छा है वाई यश बबू वाई शलूट आपके जज़वे को और शलूट आपकी विचारदारा को भाई आज हर्याना में यही विचारदारा चाहिए यही जज़वा चाहिए और यही ज़़वा यही विचारदारा हर्यानवी सनेमा के लिए एक इबारत लिखेगी मज़ा आगया भाई आपकी विचारदारा सुनके शलूट है आपको और हाइफा परिवार का सुभागे है जो इसमें आप जैसी सक्षियत जुड़ी हुई है आप जैसे विचार्स गुईन युवा साथी आप जैसे प्रभावशाली निर्माता यहां हमारे बीच में जुड़े हुए हैं और हम उनसे कुछ सीख रहे हैं मज़ा आगया यहस बाबु भाई एक बार पुने हैं आपको मुबारक बाद मुझे बेचेन रहने की दुआ देते हैं यह दोस्त है मेरे अच्छी बात है भाई और माजी ओ कहते हैं कि तुम्हें सुनाओ यारो क्या ढंग है जमाने के हमने तो आजकल घर से निकलना जोड़ लिए भाई सुनाओ यही है कि जो मैंने देखा और मैंने मैसूस किया फिल्मे वास्ताव में जनून से ही बनती है पैसा माईने रखता है लेकिन मुझे यह लगता है कि अगर आपमें जनून है और आपकी इच्छा शक्ती है तो पैसे का भी परबंद हो जाता है पैसा भी आजाता है लेकिन उन लोगों के बारे में भी सोचो भाई जिनके पास पैसा भी है लेकिन इच्छा शक्ती नहीं है तो इसमें कोई दोर आए नहीं है फिल्में जनून से बनती है और ये जनून जिस दिन हर वेक्ति के अंदर आ गया और इस लाइन से जुड़े वे कलाकारों के भीतरा आगया मैं तो यह कहता हूं कि आठ दस कलाकार भी आपस में मिलके अगर एक जुगलबंदी कर लें अपने जनून के साथ कि यह समय फिल्म बनानी है तो कोई बड़ी बात नहीं है इस फिल्ड के लोग ही जनून दिखाएंगे और इस फिल्ड के लोग ही आगे बहाया है एक पत्रकार ध्रम को भी निवाया और आपके भीतर बैठे उस सक्स के परती भी आप पूरी तरह से अनिश्ठावान रहे जो एक फिल्मी सक्स है आपके भीतर शलूट है आपकी सक्सियत को खबर उनकी भी लो यारो जो हिम्मत हार बैठे हैं जी यस बबु भाई कंटिनू रखे आप अपने जरनी को हम आपके साथ जुड़े हुए हैं बेचेन भाई केवल मेरे चाने से या मेरे अकेले से पूरा हर्याना एक अठानी होगा इस गुरू में जितने भी लोग हैं जितने में जिनों में जिनमें मैं जनून है जाए एक पिक्चर बना चुके पहले साथी अगर वो दोबारा से जुड़ें उनका सपना होगे रहे मैं दुबारा एक से एक फिल्म बनाने चाहता हूँ क्योंकि मेरा ये मानना है कि पहली फिल्म से उनको पैसा वापिस नहीं आया पर वो दुबारा से ठंडे हो गए ठंडे हो गए या वो सुचते हैं कि चलो पहले पैसे आ जाएं तो दुबारा हिमत जुटाते हैं लेकिन मैंने शायद उन से हटके इसलिए जल्द बाजी की है कि मैंने पांच फिल्में बना दी तीन रिलीज कर दी दो बना दी सिर्फ इस उमीद में कि बड़े बड़े प्रडूसर और डारेक्टर का यह अनुबव है कि जी पांच छे फिल्म है तो आपको बले बनानी पड़ती है च्छती साथवे फिल्म के बाद आपका नाम होता है मेरे यह मानना कि अगर कोई और साथी भी फिल्म बनाना चाहता हो जिसके पास एक स्टोरी हो जनून हो होसला हो बलंद रखे होसला यह नहीं कि आज होसला है यहां बनाना चाहता हूं गर जाए तो बीबी बोल दे नहीं पहले तो हमारे को राशन दे भवाई तेरी बैंक की किस खड़ी है तेरे को पहले वो देने आया था वो बेक्ती नहीं जो वेक्ति जुड़े वो ये लेके आए कि मैं तो सर पे कफन बांद के चला हूँ भाया तब तो वो फिल्म का प्रोड्यूसर भी बन सकता है डिरेक्टर भी बन सकता है वो आगे में निकल सकता है मुझे आद भी याद है मेरी फिल्म के जो सगनी पले रैटर थे क्रिशन मानव मुझे नहीं पता था कि वो उन्होंने 45 साल हो गए उनको मुमई में गए हुए इन 45 एर में 25-45 साल तक उनको एक रेगुलर फिल्म रेटर रेटर एस्टिसेशन का कार्ड नहीं मिला क्योंकि उनकी कोई फिल्म रिलीज नहीं हो भाई जब मेरे पास आए कुरुक्षेतर में एक बहुत बड़ी इस परिशले किया थे कि मैं कुरुक्षेतर जा रहा हूं तो भाई जा रहा तो ये श्वागु एंटर्टेनमेट मां मिलके आना मुझे फोन आया क्यों मैं मानव बोल रहा हूं मुझे पाने जी ने बेचा है साहिए वेलकम मैंने बुक्षों से उनका स्वागत किया बादचीत की और जाते समय मैंने उनको एक चक पकड़ा दिया कि आप मेरी फिल्म लिख रहे हो और जब वो गए और तब तक उन्होंने मुझे नहीं बोला मेरे साथ वो मढखी पूरी नहीं हो पाई और जब मैंने का मानव जी आप बेफिकर हो के जाओ यह फिल्म भी पूरी हो गी आपका सपना मैं पूरा करूंगा तोड़ दो आप इस आपका जो चाप लगी ठाप ठपा लगाना वो खतम हो जाए चले के फिल्म अर्लीज हो गई तब तक मुझे नहीं पता था फिल्म अर्लीज होने के बाद वो कुरुक्षेतर दुबारा है सिर्फ उन्होंने एक बात कही कि यह बाभू जी एक बजरुक आदमी है जी मैं समझत मेरे पिता दादा दादा समान हो अब आप ऐसी बात मत करो बोले कि मुझे सेंसे सर्टिफिकर चाहिए और सेंसे सर्टिफिकर फोटोकपी मैंने जब उनको दी और सच बताओं तो वो आखों मत्थे पे लगा के डोने लगए कि पंताली साल में मेरा सपना तुमने पूरा कि क्या है आज मैं रेगलर मेंबर बन जाओंगा फिलम रेक्टर सुसेशन का आज उनकी वहां पे जो ओल्ड बुडापा पेंशन भी लग गई है जैसा कि वो कहते हैं तो यह नहीं होता कि आप क्या कर रहे हो क्या जनून है हम मिलके हम सभी को एक दूसरे का साथ देना कि अगर कोई वेक्ति किसी मामले में पैसों में कमजोर है किसी मामले में अगर उसके साथ घर वाले स्पोर्ट नहीं करते हैं लेकिन वो कुछ करना चाहता है तो हम सब का फर्ज बनता है सभी साथियों का जो जो जिजिस में जिजिस शेत्र में निपून है उनको उन अपने साथियों का साथ देना चाहिए चाहिए वो कास्टिंग हो एक्टिंग हो चाहिए वो फाइनेंशली भी हो तो कि इस लोगडाउन में बहुत से कलागारों का घर चुला चुका बंद पड़ाया अपने में दो नहीं कह सकता है लेकिन जो कलागार साथी है ना उनके बारे में तो भी गुजारिश है आप सब के साथ जुड़ो कि आपका जो हस्मुक चेरा है आप सब को जोड़ लेते हो चाहिए हमारे बेचैन साब को बेचैन करने के लिए अब हमारे शर्मा जी कह रहे थे बस इसी तरह प्यार बनाई रखो साथियों को जुड़ो मेरी शुब कामना यस जी नमस्कार संदीब शर्मा बोड़ा हूं अब भी आपकी एकलिप सोडी डिस्टिबिशन को लेके तो इसमें मैं थोड़ा सा करेक्ट करना चाहता हूं कि जैसे आपने सत्रंगी की बात कहीं कि सत्रंगी जो थी क्योंकि उपर वाले की मेर रही है हम पे सत्रंगी की मिला और हर चीज को लेके वो लिखने से लेके और फिल्म रिलीज करने टक कोई भी गलत इंसान में जुड़ा सब एक से एक बढ़िया लुटते गए तो जहां आपने बात थे ही कि फिल्म बनाना आसान है और रिलीज करना मुश्किल है तो पता नहीं मेरे को तो वही है कि ह हां, अरियाना में मैंने फिल्म रिलीज किया तो मुझे तो मुझे कुछ भी नहीं आई और नहीं इस तरिके से मैं लुटा इस तरीकी की चीज़े आपने बताइक कि एक बहुत ही जहीन इंसान है बहुत ही इमांदार इंसान है जिनका नाम है संजग है कि मैं उनसे मिला था उनको मैंने अपनी शूरी लिखाई दी फिल्म की और उन्होंने तुरंट कहा था कि कि भाइसा मैं रिलीज कर दूगा कोई टेंशनल बात नहीं है तो जो उनके कोई उन्होंने मुझसे चार्जिज नहीं मांगा कोई उस तरी कि मुझसे कोई मोटा पैसा नहीं एक जो डील होती है वो डिस्टिब्यूटर की कि अब परसंटेज वो तो आपको देना ही तो जो उन्होंने मुझे परसंटेज कई थी हमने उसको डन किया और उन्होंने फिल्म रिलीज की थी लेकिन हमारी फिल्म पॉझस पड़िकन हम सेंट इस का और बैनर का पोस्टर का पैसा हमने उनको दिया था फॉर्शनेटिश यहिए तक तरश्व कर अपना अपना यह ज तो सिर्फ उतना सा एक हेर फेर था बाकि कहीं भी कोई एक्स्रा पैसा कोई देना या लेना कहीं कुछ नहीं था और दूसरी बात रही के पेमेंट की वो हमारी जितनी भी पेमेंट आई ये एक महीने के अंदर-अंदर मेरे अकॉंट में आ गई थी क्योंकि आज तो सब कुछ ओनलाइन होता है आपको दर-दर भठकने की जरूर थी नहीं है आपने एक में लिखे के भीया हां मेरी ये लगता है कि एक सही इंसान का मिलना बहुत जरूरी है जो आपको ठीक से गाइड कर सके वाह यस बाभू वास्तों में यार मज़ा आ गया कामियाबी की जो स्टोरियां आप बता रहे हैं कि कामियाबी कितने कदम दूर होती है और किस तरह कामियाबी मिलती है और लग रहे हैं वह ही है मुझे एक किसा याद आ गया कि किसी ने कि यह सुना कि वही उसके खेतों में तेल निकलता है कि तो उसने अपने खेतों में खर्चा करना शुरू कर दिया और उसकी खुदाई शुरू कर दी लेकिन उसमें कहीं भी तेल नहीं निकला वो हो गया परेशान कोई आप जैसा था उसने उससे पुछा भाई तरह कितना का खेत है बलावी मेरा खेत है पचास लाग का और इसको पर खुदाई करवाने में बलावी खुदाई करवाने में खर्चा लगया 30 लाग बलाई असी लाख बलाए ये ले 80 लाग रुपे और तिरह खेत मुझे दे दे उसने वो खेत ले लिया अब खेत लेने के बाद उसने देखा यार इस बंदे ने पिछाणों फुट तक खोद रखा है और तेल नहीं निकला थोड़ा और खोद के देख ले अब उसने अपनी खुदाई चालू करवाई और वैसा पांच फुट खोदने के बाद उसमें तेल निकलाया तो तब किसी पत्रकार ने उससे पूछा कि सक्सस के क्या मापदंड है और सक्सस कितने लंबी होती है तो उस सक्सने का भाई मेरी नजर में तो सक्सस पांच फुट लंबी होती है हाँ ये अलग बात है कि किसी की नजर में सक्सस पिचानवे फुट में भी लंबी नहीं होती लेकिन मेरी नजर में सक्सस पांस फूट लंबी होती है और वो तब जब अगर आप पूरी निश्ठा के साथ और उसके ओपर पूरा इच्छा शक्ति और भरुसे के साथ लगे रहें तो भाई आपकी बात सची है कि सक्सस कईयों के लिए पिचानवे फूटकी भी नहीं हो पाती और कईयों के लिए पांच फूटकी भी हो जाती है बस शर्त यही है कि लगे रहो लगे रहो जनून के साथ निश्ठा के साथ लगे रहो और भाई यही विचारधारा यही अंदोलन यही दिलों के अंदर जो जनून है हर्यानवी सिनेमा के अच्छे दिन लेके आएगा बहुत अच्छा लग रहा है येश भाबु भाई शालूट है आपको दुबारा येश भाबु जी नमश्कार मैं रवी चुहान बोल रहा हूँ मुझे एक बात बहुत अच्छी लगी जो आपने अंत में कही कि हमें सब को मिलकर कुछ ना कुछ ऐसा करना चाहिए जिसमें सब का भला हूँ हर्याना का भला हूँ और क्रियेटिविटी चलती रहे ये बहुत बात है इस पर विचार किया जा सकता है सारे सोचें ये लॉकडाउन खुले तो एक बार हम सब मिलें इस बात पर विचार करें जिस जिसका जो अनुभव है जिस जिसका जो टेलेंट है उसको उसी हिसाप से यूज किया जाए और अपने इस कल्चुरल हैरिटेज और हर्यान संदीब जी आपको घई फैमिली मिल गई ये गई परिवार मिल गया है ये इनका बहुत बड़ा डिस्टिबुशन ऑफिस है इनका जैसे माल लीजी आप इनके अपने सक्रीन्स हैं इनके अपने सिलिमा हॉल हैं आज चोरियां चोरों से कम नहीं होती उनको भी कुछ दिक्कत नहीं आई जब आप एक फिल्म को बड़े बैनर के साथ या बड़े डिस्टिबुशन के साथ लेके जाते हैं और आपको अगर सब कुछ एक नंबर में पार्शल्टी सभी तरह से तरीके से मिलते हैं जैसे आपने बताया तो उसमें तो कहीं दिक्कत आईगी नी मैं तो पह लोग सही मिले हैं क्योंकि आपका सरकल भोई ही बना रहा क्योंकि आप फिल्म लैंसे जुड़े हुए थे मेरे लिए यह पहली फिल्म थी आज तो मैं भी कहता हूं कि मैं लूट नहीं रहा हूं आज मैं बचा हुआ हूं अगर आप स्टार्टिंग से बड़े बैनर के साथ जुड़ जाते हैं बड़े डिस्टीबूटर के साथ जुड़ जाते हैं लेकिन आपको जैसे परसेंटेज आपने इनको दीर डारेक्ट हमें थेटर वालों के साथ परसेंटेज रही कि 52 परसेंट उनका था 48 परसेंट हमारा था और बाकी का थेटर पर थेटर के हिसाब से क कि मैं कह सकता हूं कि आपके बाद जो चोरियं चोरों से कम नहीं होती ये भी सही तरह से आई है सही थेटरों में लगी है बले वो नहीं चला पैसा वापस आ गया मैंने आपको बोला कि मेरी फिल्म के अभी भी पैसे इसलिए वापस आने है कि मान लीजिए कि किसी थेटर में पिक्चर का सारा कलेक्शन ही 34-35 रुपए आया हो वो बोलते है सर कि कैसे बेचें बताते हैं जी कल बेचते हैं वो काम बैसे तो देखा जाए डिस्टिबूटर का होता है अगर डिस्टिबूटर कमिशन ले रहा है परसेंटेज ले रहा है क्योंकि वो भी परसेंटेज ले मिले धन्यवाद सुन्दीप शर्मा कुछ रोचक बात बता रहे हैं नौलीज अपडेटिड जरूर होती रहनी चाहिए बहुत जरूरी है गई सबसे बड़ी खुशी की बात तो ये है कि यश्बाव के जो घर से हैं यानि जो उनकी नजरे हयात हैं उन्होंने बड़ा साथ दिया है बड़ा सहयोग दिया है भाई वो छोटी बात नहीं है बहुत अच्छा है मैं भी मिला हूँ इन से काफी नजदी की से जानता हूँ परिवार के साथियों को अच्छा लगा होगा तो अभी परिस्थान करते हैं दन्यवाद आपका यहान है के लिए आपका तहे दिल से मेरी और से और पूरे हाइफा परिवार के और से आपका दन्यवाद आपका शुक्रिया यस बाबु भाई बहुत अच्छा लग रहा है आपको सुनकर एक छोटा सवाल है मेरा कि आपने हिन्दी फिल्मे बनाई अब बात हरियानवी की है तो हरियानवी फिल्मों को आप किस नजरिये से देखते हैं आपको क्या लगता है कि किस तरह की हरियानवी फिल्में दर्शकों को अपनी और खींच लाएगी और किस तरह की फिल्मे यहां अपने आपको थाबित कर सकती है आपके नजरिये से नमस्कार यश बाबू बहुत बढ़िया भी खत्म किया मैंने आपकी सारी बातें बहुत ही अच्छी और बहुत ही बढ़िया और सबसे बढ़िया बात तो यह कि आप एक के बाद एक फिल्म बनाते जा रहे हैं बनाते जा रहे हैं जो कि अपने आप में हरियाना के लिए बहुत ही अच्छी बात है कैसा भी सिनेमा बन रहा हो हरियाना के अंदर बन रहा है तो ये बहुत बड़ी बात है और आपको सेलूट है इस बारे में रियली और दूसरी बात जिस तरीके से आप निस्वारत भाव से लोगों को चांस दे रहे हैं ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है और सेलूट के लाइक बात है लेकिन एक सवाल मैं थोड़ा सा पूछना चाहता हूँ आपसे एक बात बीच में आपने कही और तीन चार एक्जामपल दिये क्योंकि एक्जामपल मैं भी दे सकता हूँ लेकिन एक कुछ है ऐसे एक्जामपल जो जिसे पहली फिल्म तो दूसरी फिल्म तीसरी फिल्म चार फिल्मे तीन चार फिल्मे आप बोल रहे हैं कि मान के चलो के कुछ नहीं होगा तीचोथी पांचवी दो तीन फिल्मे तक कुरुबान करनी पड़ेंगी चार फिल्मे कुरुबान करनी पड़ेंगी क्या इससे पांचवी शाथवी आठवी में आपको शायद पैसा वापिस आ जाए तो आपको नहीं लगता इससे जो नई करना ठीक है बच्चे लोगों के सामने जहीं जनरेशन के सामने कोई जोश में उमंग में भरा हो नया और फिल्म बनाने कोशिश कर रहा हो हो सकता है पहली बार में ही कुछ कर जाए जैसे कि बहुत सार एक्जामपल है अपने पास क्योंकि मैंने ट्रेलर देखे हैं फिल्म नहीं देखे इसलिए मैं कुछ बहुल नहीं सकता स्ट्रोंग ली सो प्लीज आप बताईए कि इस कम्पिटिशन के युग में जहां है बंद रही हैं और बड़ी बड़ी फिल्म कंटें है तो आपकी कि फिल्म कंट में खरी उतरती है के हिट हो हिस्के नैमस्कार जाश मैं आपका अपना हर्यानियमिरिगलाकार अमरकडारिया अहिपा कर देद्यक्ति प्रेफ करना कदशाब है कि उर्च मेरे सिर्माजी को जबोर नुना चाहता हो जितने मेरे सांती क्लाकार रहा है उनको को सिर्च प्यार बढ़ी नौशकार है कि पार टाव Chemoff और तीशरी एक बात मैं पक्का मानता हूँ, यश भावू के आपने पंक में वो रोल मेरे लिए नहीं लिखा था, अगर मेरे लिए लिखा होता तो कोई माई का लाल उस रोल को करी नहीं सकता था, वो माई ही करता, क्योंकि आपने आपको लगा कि यश भाल ने अच्छा मना क कर दिया तो खाली नहीं तो फिर किसी और को ले लो तो फिर तो मेरे लिए नहीं लिखा गया था सर, आप तो फिर पीछे पड़ जाते और बोलते और आके कहानी सुनाते पूरी और बैठते और सब कन्विंस करते, क्योंकि ऐसे बहुत सारे नहीं लोगों ने भी किया और मै कि थोड़ा सा डौट लग रहा है मुझे मैं रोत्तक घ्रियाने से हूं और हरियाना में पंजाब में टीवी स्रेज में और हिंदी फिल्मों में काफी काम किया है मैंने और कि इसले 22 साल से रहन इंडिस्ट्री में काम कर रहा हूं और हरियना प्रिस में मैं एक जोब कर रहा हूं प्रोत्तक में सर मेरा वही में बेचेहन साहब ने या सुशीन जी ने सवाल किया था मेरा जवाब यही था जैसे आपने पुछा एक के बाद दूसरी तीसरी चौती फिरम बनाए जा रहे हैं तो सर आपका अगर जोश है कि कही ये काम याभी मिलेगी मैंने उसी पहले बीच में कहा है दोबारा से वही कह रहा हूं कि जितने भी प्रडूसर्स का अनुभव है कि हर इंसान अपनी तरफ से अच्छी फिलम बनाता है ज़रूरी नहीं कुसको पहली फिलम सफलता मिले तो दूसरी फिर बनाता है इस उमीद से राइटर अच्छा जुर सकता है डारक्टर अच्छा जुर सकता है फाइन anytime व्यक्ति उस不 immig बना लेगा और वो यह सोच जो भी मैं अच्छा है मैं भी हूँ चाहिए आप हो चाहिए कोई और भी है हर वेक्ति जो फिल्म बनाता है इस उमीद में बनाता है कि यह मेरी सूपर इड़ फिल्म है और पबलिक जो है बस याम हाउसफुल्ड रहेगा मेरा तो यही है सर पहली फिल्म थी जब मैं थाई पत्रकार और फिल्म निर्मान के बारे में पता नहीं है वही बात मैंने पहले अपने विचार संजा किये कि मेरे साथ जो लोग जुड़े थे जैसा जैसा कहते गए मैं वैसा मानता गया मैंने ये कहा सर लिखी मैंने आपके लिए थी और मैंने पूरी कोशिश की लेकिन आपने वहाँ एक बाद मुझे भी कही थी और मैंने डायेक्टर को भी कही थी कि धाई साल तक ये श्वाबू मेरे पास समय नहीं है मैं दादा लखमी चंद पे काम कर रहा हूँ उसके जिसमें मैंने आपके लिए रोल लिखा है वो रेड़ स्लीपर है और वो उसमें कोई शक नहीं है कि जो डिटेक्टिव राखी साब का रोल यह श्वाज शर्मा के लावा उसको कोई कर ही नहीं पाएगा चैह मैं जो मर्जी जोर लगा दूँ क्योंकि करेक्टर मेरे जानी करोगे मुझे पता है धन्यवाद क्या बात क्या कॉंफिडेंस है यश्वाबू आपका और मैं भी उस कॉंफिडेंस को सलाम करता हूं और बिल्कुल इसके प्रच्छी होगी सब तुछ बढ़िया होगा तो बिल्कुल करेंगे सर क्यों नहीं करेंगे अच्छा काम ही तो करने आए हैं क्योंकि मेरे कुछ दो तीन एक्सपिरियंस ऐसे रहे कि बहुत ही खराब एक्सपिरियंस रहे मैं इसलिए ना भोग क्या है कहते हैं कि दूद का जला च्छाच को भी फूप फूप के पीता है टाइक वहला मामलत था और मैं सच बता रहा हूं मेरे को एक त सरयाम बोलता हूं क्योंकि सिनेमा ऐसे नहीं बनता है दोस्तों कुछ तो प्रॉबलम है कुछ गडबर है कुछ इतना जूट बोलने के इतना वो करके मेरे को मेरे को ये बात नहीं है कि पैसा कम है या वो कम है बहुत बड़ा बजट नहीं है लेकिन पैशन की कमी हो जाए औ और आजमी तिकडम बाजी में लग जाए और तिकडम बाजीयों से फिल्म दुनाना शुरू करेना तब मेरे को थोड़ा सा दिक्कत होती है और मैं फिर उससे बिल्कुल मन मेरा पूरी तो का सुछ गयाता है खेर वो बात में डिटेल में नहीं जाओंगा क्योंकि वो हो सकता है मेरा एक्स्पिरिंस रहा हो मेरे साम में सब कुछ ऐसा रहा तो मैंने देखा तो मुझे नहीं हो पाया बस वे किया मैंने लेकिन फिर लेकिन आपका बहुत ही पॉजिटिव नजरीया है याश बाबू और हम आपके साथ हैं बिल्कुल जो भी अच्छा काम करेंगे बिल्कुल जुड़े रहेंगे और अब तो पूरा हाइफा परिवा है उसी को लेना बिल्कुल सही बात है लेकिन हाइफा परिवार तो जुड़ा ही रहेगा हमेशा थैंक यू सो मच यश्वारू बहुत बगया लगा आप से बात करके और ये सवाल समुझ करके सवाल करदे बात हैं थैंक यू बर्मा जी मैंने अभी आपकी करम शित्र है उसमें भी दो सीन की हैं चोटे चोटे और फिर आपने मुझे बताया था कि ये जो आपका रेड़ स्लीपर है इसमें भी मैं काम कर रहा हूं और एक खिलम और भी आपने बताई थी का था जिए उसमें भी आपने काम करना है तो जादा रोल करने की बात है वो तो आप जैसा कहेंगे मैं करूंगा मुझे शौक है आप जब भी आदेश डेते मैं आजाकता हूं और हाँ ये दूसरा अर्टालिस कोस में भी आपने का था जिसमें भी रोल करना है आपने इसके रहाँ भी आपने सानी साथ से कही है और और लोगों से एक बात कही है कि अगर आपके पास को अच्छी प्रपोसल हो तो आप प्रोडूस करने को तयार है मेरे पास एक प्रोडूसल है एक अच्छी स्क्रिप्ट है मेरे पास और मैं उसको बनाना चाहता हूं अगर मैं उसको उसके काम करूं तो आप अगर प्रोडूस कर दें उसको बड़ी महरवानी होगी वह बड़ा ही पढ़िया प्रोजेक्ट है मैं सबी का धन्यवाद करता हूँ कि हाईफा परिवार में बोलने का मोका दिया गया धन्यवाद हाईफा परिवार के सबी सदश्य को जेडी बलू की तरफ से साथ बज़ के अठारा मेंट वाली शाम वाली राम राम आज की अचीवमेंट भी घजब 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 बहुत अच्छा भाई बहुत अच्छा बहुत ही अच्छा बिल्कुल सही शब्दों में सही आंकलन किया और बहुत ही कमाल की सकारात्मक बातें आपने बोली हाइफा परिवार के बारे में और यश बाबू के बारे में सालूट यू सर थैंक यू वेरी मच्छ रियली वी नीडिट गिरिजा भाई आप सुपर फास्क अलाकार है क्या बात है गौड ब्लेस्यू मेरा भाई लव यू